नमस्कार प्यारे बच्चों, कैसे हो आप सब। प्यारे बच्चों, Rajasthan board RBSE board class 10 maths में CHAPTER 7 चल रहा था, TRIKONIY SARVSAMIKAYE। exercise 7.1 में क्वेश्चन 11 से लेकर 18 तक के क्वेश्चंस का सॉल्यूशन अपन देखने वाले हैं इस वीडियो के अंदर। तो 10 तक के जो क्वेश्चन है उनका सॉल्यूशन हो चुका है पिछले दो वीडियोज़ के अंदर। तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, सबसे पहली ज़रूरी बात है ये, चैनल सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस ऑल पे क्लिक कर लें और वीडियो को कर देना लाइक। शेयर नहीं करते हो आप सभी, अपने सभी क्लासमेट को वीडियो शेयर किया करो। क्लास टेंथ के बच्चों को पता ही नहीं है कि Maths with PK चैनल के ऊपर उनके वीडियो जो हैं, लेक्चर वो है, सॉल्यूशन जो है क्लास 10 का वो आ रहा है जी। तो सभी को बताएं, सभी को शेयर करें वीडियो को और बढ़िया सा कमेंट किया करो। कमेंट बहुत कम करते हो आप लोग, देखते हो लेकिन कमेंट नहीं करते हो, तो कमेंट किया करो। कमेंट में सारे सभी के पढ़ता हूँ। और एक ज़रूरी बात है, अपनी फेसबुक और इंस्टाग्राम इन दोनों के ऊपर इन दोनों के ऊपर अपनी आईडी बनी हुई है। फेसबुक पे पेज बना हुआ है Maths with PK के नाम से और इंस्टाग्राम आईडी भी Maths with PK के नाम से ही है। दोनों को लाइक और फॉलो कर देना। और एक और ज़रूरी बात है, अपने दो चैनल हैं जी, मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए, एक तो पीके मोटिवेशन के नाम से, एक Maths with PK 2 के नाम से। दोनों की लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन के अंदर है, दोनों की लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर है, दोनों को सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है ना। और वीडियो जो डाले हुए हैं उनको देखिए और बताइए कमेंट के अंदर वहाँ पे कि ये वीडियोज़ जो आपको कैसे लगते हैं और अच्छे लगते हैं तो उनको भी शेयर कीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 11 का सॉल्यूशन। Let's get started. तो देखिए बच्चों, स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 11 का सॉल्यूशन। यहाँ पे अपन को प्रूफ ही करना है जी। तो जितने भी अपने पीछे पीछे क्वेश्चन देखे थे उनमें सभी में प्रूफ करना था, बिल्कुल वैसे यहाँ पर भी प्रूफ करना है। तो मैं लेफ्ट हैंड साइड ले रहा हूँ। यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड आपको दिखाई दे रही है cot theta minus tan theta, है कि नहीं? हाँ जी, कोट और टेन दोनों को अपन साइन और कोस में कन्वर्ट कर सकते हैं, तो कर लीजिए कन्वर्ट। तो यहाँ पर बराबर का निशान चलेगा, थोड़ा ये ध्यान रखें, ठीक है जी। इक्वेशन में ये इंप्लाइज that का निशान चलता है, तो यहाँ बराबर मैंने लगा दिया। कोट थीटा को मैं लिख दूंगा कोस थीटा बटे साइन थीटा होता है फॉर्मूला, पता है कोट थीटा बराबर होता है, और टेन थीटा बराबर क्या होता है, साइन थीटा बटे कोस थीटा। फॉर्मूलाज आपको याद है तो दिक्कत नहीं होने वाली है। अब अपन एलसीएम ले लेते हैं। एलसीएम क्या आएगा, देखिए साइन थीटा कोस थीटा है, आ रहा है ना एलसीएम, और ये कोस कोस से मल्टीप्लाई होगा एलसीएम के हिसाब से, क्योंकि साइन से साइन कटेगा, जो बचा वो मल्टीप्लाई हो जाता है। तो कोस से कोस हुआ तो cos square theta minus sine से साइन हो जाएगा साइन स्क्वायर थीटा, है ना। कोस से ये कोस कट गया, जो बचा साइन वो मल्टीप्लाई होता है साइन से, ऊपर वाले साइन से, तो साइन स्क्वायर हो गया। अच्छा जी, देखिए नीचे तो cos sine theta cos theta आ रहा है अपना, ऊपर जो है वो नहीं आ रहा है। ऊपर क्या है, one minus two sine square theta. तो वैल्यू को अपन को साइन में कन्वर्ट करना है, तो कोस की जगह पे साइन लिखना है अपन को। कैसे लिखेंगे, देखिए मैंने बताया था आपको फॉर्मूला, ध्यान दीजिए कि sine square theta plus cos square theta बराबर होता है 1। अब अपन को कोस की वैल्यू चाहिए तो साइन स्क्वायर को लेकर आएंगे 1 की तरफ ही। तो मैंने आपको बताया था कि कोस स्क्वायर थीटा बराबर होता है 1 माइनस साइन स्क्वायर थीटा। बस ये पुट कर दीजिए, यहाँ पे पुट करेंगे तो क्या हो जाएगा, कोस स्क्वायर की जगह पे 1 माइनस साइन स्क्वायर थीटा और माइनस साइन स्क्वायर थीटा पहले से है, ठीक है जी, और अपॉन में साइन थीटा कोस थीटा है।
ये minus sine square minus sine square क्या हो गया, माइनस का टू साइन स्क्वायर, तो one minus two sine square theta बटे साइन थीटा कोस थीटा। दो वैल्यूज माइनस में तो जुड़ जाती हैं, एक प्लस की एक माइनस की तो घट जाती हैं, पता ना आप सभी को। बिल्कुल वैसे किया अपन ने, दोनों माइनस की थी जुड़ गई और ये अपनी आ गई राइट हैंड साइड। इति सिद्धम, हैंस प्रूव्ड। आया समझ में? समझ में आया तो वीडियो को कर देना लाइक। अब देखो बच्चों क्वेश्चन नंबर बारह में क्या कह रहा है, यहाँ पर लेफ्ट हैंड साइड में ले रहा हूँ, प्रूफ करना है अपन को, तो कोस की पावर चार थीटा प्लस साइन की पावर चार थीटा, ये ले रहा हूँ मैं left hand side. Right hand side में ध्यान से देखिए minus two cos square theta sine square theta, ये वैल्यू आ रही है वन के साथ में, है ना, one minus two sine square theta cos square theta. अच्छा जी, तो मैं क्या करता हूँ, ये जो वैल्यू है minus two sine square theta cos square theta वाली वैल्यू, इसको मैं जोड़ देता हूँ यहाँ पे और घटा देता हूँ। इससे क्या होगा देखना ध्यान से, मैंने जोड़ा cos square theta sine square theta, two cos square theta sine square theta. अब यही घटाना भी तो पड़ेगा ना संतुलित करने के लिए, तो two minus two sine square theta cos square, देखिए साइन और कोस को पहले लिखो बाद में लिखो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, कि मैंने साइन को पहले लिख लिया मल्टीप्लाई में, कोस को बाद में, इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। चलिए मैं क्रम से लिखता हूँ, minus two cos square theta sine square theta, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे ये जो कोस की पावर चार है इसको मैं क्या लिखूंगा, कोस स्क्वायर थीटा का होल स्क्वायर, मैंने बताया था ना, ऐसे लिख सकते हैं, प्लस साइन स्क्वायर थीटा का होल स्क्वायर, ऐसा भी लिख सकते हैं, plus two cos square theta sine square theta. इतनी जो वैल्यू है वो बताइए, फॉर्मूला बनना है, देखिए A square plus B square plus two A B, guess कीजिए, गेस कीजिए कौन सा फॉर्मूला है, ए प्लस बी का होल स्क्वायर। हाँ जी, ए प्लस बी का होल स्क्वायर है। तो बस यहाँ पर ए की जगह पे कौन है, कोस स्क्वायर, और बी की जगह पे कौन है, साइन स्क्वायर, उसका हो जाएगा होल स्क्वायर। लेकिन आगे कौन सी वैल्यू थी, minus two cos square theta sine square theta, तो minus two cos square theta sine square theta, ठीक है जी। ये मैंने आपको समझाने के लिए यहाँ पे लिखा है, इसको मैं मिटा देता हूँ। ओके, इसको मैं मिटा रहा हूँ, ये समझाने के लिए लिखा है, ध्यान रखें क्वेश्चन के अंदर नहीं ये सारी चीज़ें। अब यहाँ पर देखिए ये अंदर जो है स्क्वायर के अंदर वैल्यू, इसका मान होता है एक, फॉर्मूला है ना ये, तो एक का square minus two cos square theta sine square theta, एक का स्क्वायर तो एक ही होता है, तो एक minus two cos square theta sine square theta. बताइए ज़रा ये राइट हैंड साइड है कि नहीं? बिल्कुल है, ये राइट हैंड साइड, इति सिद्धम हैंस प्रूव्ड हो गया ना प्रूफ, आया समझ में? अब देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टीन, तो थर्टीन में देखिए लेफ्ट हैंड साइड में ले रहा हूँ, यहाँ भी प्रूफ ही करना अपन को, sec theta minus cos theta cot theta plus tan theta. सारी वैल्यूज़ को मैं क्या करता हूँ, साइन और कोस में कन्वर्ट कर लेता हूँ। तो सेक होता है एक बट्टा कोस माइनस कोस है ही, कोट होता है कोस बट्टे साइन, और टेन होता है साइन बटे कोस। ओके, हमें यहाँ पर ध्यान देना है, देखिए राइट हैंड साइड में एक्चुअल में क्या आना चाहिए वो देखिए। पहले तो टेन थीटा होता है साइन बटा कोस और सेक होता है एक बटा कोस, यानी कि आना क्या चाहिए साइन थीटा बटे कोस स्क्वायर थीटा। ये वैल्यू यहाँ पे आनी चाहिए, तभी ये वैल्यू अपन बना पाएंगे ना। हाँ जी, देखिए ट्राई करते हैं। एलसीएम ले लीजिए यहाँ पे, तो one minus cos square theta नीचे कोस थीटा। अच्छा जी, यहाँ देखिए साइन इंटू कोस, एलसीएम में मल्टीप्लाई हो जाएंगे, कोस से कोस मल्टीप्लाई होगा कोस स्क्वायर थीटा, और इस साइन से साइन होगा साइन स्क्वायर थीटा। एलसीएम लेना आपको आता है, ऐसा मैं मान के चल रहा हूँ। अच्छा जी, one minus cos square theta मैंने बताया था अभी भी साइन स्क्वायर थीटा होता है, one minus sine square theta cos square theta होता है, है ना। नीचे कोस थीटा और ये वैल्यू होती है one, cos square theta plus sine square theta का मान क्या होता है वन। नीचे कौन है साइन थीटा कोस थीटा, एक साइन से साइन कट गया, कट गया तो बचा क्या साइन थीटा बटे कोस थीटा, क्या है ये टेन थीटा, और गुणा में एक बटा कोस क्या है सेक थीटा। तो आ गई क्या राइट हैंड साइड, देखिए टेन थीटा गुणा सेक थीटा आ गई यहाँ, तो ये अपनी राइट हैंड साइड इतनी सिद्धम। फॉर्मूलाज याद हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, कैलकुलेशन आती है तो कोई दिक्कत नहीं है, कैलकुलेशन नहीं आती, एलसीएम का पता नहीं कैसे निकालते हैं, फॉर्मूलाज का पता नहीं है तो सॉल्यूशन कैसे करोगे, ठीक है ना। तो ध्यान रखिए ये सारी चीज़ें। अब देखो बच्चों क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का सॉल्यूशन प्रूफ करना है। लेफ्ट हैंड साइड ले रहा हूँ मैं, एक माइनस टेन स्क्वायर अल्फा बटे cot square alpha minus one. ध्यान से देखना, यहाँ पर ऊपर वाली जो वैल्यू है उसको तो अपन ऐसे ही रहने देंगे, क्योंकि यहाँ पर देखिए राइट हैंड साइड में टेन स्क्वायर अल्फा आ रहा है, तो इस कोट को अल्फा टेन में कन्वर्ट कर लेते हैं। तो कोट स्क्वायर अल्फा क्या हो जाएगा, आपको पता है कोट का उल्टा टेन होता है, तो one upon tan square alpha हो जाएगा माइनस वन। नीचे जो आपके पास में भिन्न बन रही है, जो वैल्यू बन रही है, उसमें एलसीएम ले लेंगे अपन। ऊपर वाली वैल्यू को एक बार रहने देते हैं ऐसा का ऐसा। नीचे देखिए एलसीएम लेंगे तो एक माइनस और टेन स्क्वायर अल्फा जो इस वन से मल्टीप्लाई हो जाएगा, ठीक है, और एलसीएम आ जाएगा नीचे टेन स्क्वायर अल्फा, ठीक है बच्चों। अब ये नीचे वाली वैल्यू जो वो हर के नीचे हर में है ना, भाई ये अपना मेन बट्टा है और इसके नीचे ये हर है, उसके भी हर में है, उसके डिनोमिनेटर में है, तो ऊपर आ जाएगी, ठीक है ना, ऊपर आ जाएगी। तो एक माइनस टेन स्क्वायर अल्फा उससे मल्टीप्लाई हो जाएगा टेन स्क्वायर अल्फा। ऊपर आने का मतलब ये है ऊपर वाली वैल्यू से मल्टीप्लाई हो जाएगी, और एक माइनस टेन स्क्वायर अल्फा यहाँ पर है ही, ये तो कट गया जी, एक माइनस टेन स्क्वायर अल्फा से एक माइनस टेन स्क्वायर अल्फा कट गया, बचा टेन स्क्वायर अल्फा। और ये है अपनी क्या राइट हैंड साइड इति सिद्धम, हेंस प्रूव्ड। समझ में आ रहा है ना बच्चों? समझ में आ रहा है तो एक बढ़िया सा कर दो कमेंट। अब देखो जी क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन में क्या कह रहा है, साइन थीटा बटे वन माइनस कोस थीटा, ये लेफ्ट हैंड साइड में ले रहा हूँ और आपको प्रूव करना है वन प्लस कोस थीटा बटे साइन थीटा। तो नीचे साइन थीटा अपन को चाहिए ना, तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, जो नीचे वाला है वन माइनस कोस थीटा, इसके संयुग्मी से ऊपर नीचे गुणा करना पड़ेगा। ऊपर देखिए वन प्लस कोस थीटा ना, इससे गुणा कर दीजिए ऊपर नीचे, ऊपर नीचे वन प्लस कोस थीटा से गुणा कर दीजिए, ठीक है। तो वन प्लस कोस थीटा तो आ गया ऊपर, अब अपन को चाहिए नीचे साइन थीटा, मतलब ये साइन थीटा कटने वाला है और नीचे आएगा, ठीक है ना। तो साइन थीटा गुणा एक प्लस कोस थीटा तो ऊपर फिलहाल है ही। अब नीचे ध्यान से देखिए, एक माइनस कोस थीटा गुणा एक plus cos theta, A minus B गुणा ए प्लस बी, बताइए बताइए फॉर्मूला। हाँ जी यही होता है, A square minus B square. तो ए की जगह पे वन है तो वन का स्क्वायर माइनस कोस की जगह पे कोस स्क्वायर, कोस की जगह पे बी की जगह पे कोस, तो बी स्क्वायर होगा तो कोस स्क्वायर, ठीक है। अब देखिए मैंने बताया था कि एक माइनस कोस स्क्वायर क्या होता है, साइन स्क्वायर होता है। तो साइन थीटा एक प्लस कोस थीटा बटे साइन स्क्वायर थीटा होता है, one minus cos square theta होता है ना। एक साइन से साइन कट हो गया, कट होने के बाद में देखिए राइट हैंड साइड बच रही है ना अपनी, हाँ जी आ रही है राइट हैंड साइड, ये रही, दिखाई दे रही है। तो ये हो गया अपना राइट हैंड साइड, इतनी सिद्धम हैंड्स फ्रूट। समझ में आ रहा है तो अपने सभी दोस्तों को कीजिए शेयर वीडियो। देखिए क्वेश्चन नंबर 16 का सॉल्यूशन देखते हैं। लेफ्ट हैंड साइड ले रहा हूँ मैं, साइन की power six theta plus cos की पावर सिक्स थीटा। यहाँ पर देखिए, और राइट हैंड साइड में लेकर आना है one minus three sine square theta cos square theta. देखिए ध्यान से, साइन की पावर सिक्स को मैं लिख सकता हूँ साइन का स्क्वायर थीटा उसकी whole power three plus cos का स्क्वायर थीटा उसकी होल पावर थ्री। दिखाई दे रहा है, तीन को दो से गुणा करेंगे छः ही आएगा, यहाँ भी तीन दूने छः ही होगा, लिख सकता हूँ ना मैं। अच्छा जी, अब ध्यान से देखिए ये फॉर्मूला बन रहा है A cube plus B cube का। ए है यहाँ पर साइन स्क्वायर थीटा, बी है यहाँ पर कोस स्क्वायर थीटा। फॉर्मूला बता देता हूँ क्या होता है, याद रखें ये फॉर्मूला बड़े काम का फॉर्मूला होता है। A cube plus B cube होता है ए प्लस बी, कोष्टक के अंदर A square A square A square plus B square, आगे बताइए क्या होगा, माइनस ए बी होता है, माइनस ए बी। कई बच्चों को डाउट रहता है यहाँ पर प्लस ए बी आएगा, नहीं, यहाँ पर प्लस वाली कंडीशन में माइनस ए बी होता है अंदर, ठीक है। तो यहाँ पर ये फॉर्मूला लगा देते हैं, ए की जगह पे कौन है साइन स्क्वायर थीटा, बी की जगह पे कौन है कोस स्क्वायर थीटा, तो यहाँ ये वैल्यू हो जाएगी, तो sine square theta plus cos square theta, ठीक है जी, ये ए प्लस बी हो गया, ए प्लस बी हो गया। फिर आगे कोष्टक के अंदर आएगा A square plus B square, यानी कि साइन स्क्वायर थीटा उसका square plus cos square theta उसका square minus sine square theta cos square theta, A B दिखाई दे रहा है, ये ए स्क्वायर, ये बी स्क्वायर और ये माइनस ए बी, ठीक है, ठीक है जी। संकेत के रूप में मैंने नीचे लिख दिया, यहाँ पर ए और बी के रूप में लिख दिया, ठीक है ना, ताकि आपको समझ में आ जाए अच्छे से। अच्छा जी, sine square theta plus cos square theta तो वन होता है, तो ये तो वन हो गया। अब यहाँ पर ध्यान से देखिए, minus sine square theta cos square theta आ रहा है, हमको क्या चाहिए, ये वैल्यू तीन चाहिए इसके आगे, इसके आगे क्या चाहिए, थ्री चाहिए और एक वन चाहिए। तो यहाँ पर जो वैल्यू ये बची हुई है sine square theta का whole square plus cos square theta का होल स्क्वायर। अच्छा जी, अब क्या करते हैं ध्यान से देखिएगा, मैं क्या करता हूँ इसमें दो, ये दो sine square theta cos square theta जोड़ूंगा, sine square theta cos square theta, sine square theta cos square theta, दो जोड़ूंगा तो घटाना भी पड़ेगा दो, तो two sine square theta cos square theta minus का, ठीक है, और एक माइनस का पहले से पड़ा हुआ है sine square theta cos square theta, आ रहा ना समझ में? चलिए मैं ए और बी ये मिटा देता हूँ, ये आपको समझ में आ गए होंगे, कंफ्यूज कर रहे होंगे अब आपको, तो कंफ्यूज में नहीं होना है आपको, कंफ्यूजन में बिल्कुल भी नहीं होना है। देखिए ध्यान से, यहाँ पर ये वैल्यू थी, ये भी वैल्यू थी, मैंने two sine square theta cos square theta जोड़ दिया और घटा दिया ताकि अपन फॉर्मूला बना लें। देखिए ये फॉर्मूला बन रहा है ए प्लस बी का होल स्क्वायर का फॉर्मूला टू ए बी, और ये ए स्क्वायर ये B square, A square plus B square plus two A B बनाना फॉर्मूला। यहाँ पे फॉर्मूला बना देता हूँ। और ये देखिए ये दो, ये माइनस का है, ये भी माइनस का है, दोनों सेम वैल्यूज़ हैं, यहाँ पे टू है, यहाँ पे वन है, तो ये थ्री हो जाएगा माइनस का, है ना। और वही अपन को चाहिए, वही अपन को चाहिए जी, हाँ चाहिए तो आ जाएगा आंसर, अब कोई दिक्कत है नहीं। तो ये तो हो जाएगी वैल्यू क्या, साइन स्क्वायर थीटा बताइए प्लस कोस स्क्वायर थीटा का होल स्क्वायर होगा क्या? बिल्कुल होगा। ये ए है, ये बी है, ए प्लस बी का होल स्क्वायर होता है, है ना। यहाँ ध्यान रखें sine theta plus cos theta का होल स्क्वायर नहीं होगा, sine square theta plus cos square theta का होल स्क्वायर होगा, ठीक है ना, क्योंकि ए की जगह पे साइन स्क्वायर आ रहा है, बी की जगह पे कोस स्क्वायर आ रहा है। फिर आगे माइनस ये हो जाएगा three sine square theta cos square theta, जुड़ जाएंगे दोनों वैल्यूज माइनस में ही। अच्छा जी, ये कोष्टक के अंदर वन होता है, इसका मान फॉर्मूला होता है, तो वन का square minus three sine square theta cos square theta, one minus three sine square theta cos square theta, ये होगी right hand side. Right hand side इतनी सिद्धम हैंड्स प्रूव्ड। क्लियर आया समझ में? समझ में आया तो शेयर करो वीडियो अपने सभी दोस्तों को, जल्दी से जल्दी शेयर करो। अब देखिए बच्चों क्वेश्चन नंबर सेवनटीन में लेफ्ट हैंड साइड में ले रहा हूँ टेन थीटा बटे one minus cot theta plus cot theta बटे one minus tan theta. Sine और कोस में कन्वर्ट कर लेते हैं। पहले तो ये देखते हैं कि राइट हैंड साइड में साइन और कोस में कन्वर्ट करेंगे तो क्या वैल्यू बनेगी, वही अपन को यहाँ पर निकालनी पड़ेगी। तो वन प्लस और टेन है साइन बटा कोस, ठीक है, साइन बटा कोस, और कोट होता है कोस बटे कोस थीटा बटे साइन थीटा, ठीक है। अब इसको कोस थीटा बटे साइन थीटा, स्क्वायर नहीं यहाँ पे साइन थीटा। अच्छा एलसीएम लेंगे तो क्या होगा, sine theta into cos theta, sine theta cos theta one से मल्टीप्लाई होगा तो sine theta cos theta, sine theta से ये साइन थीटा मल्टीप्लाई होगा, साइन स्क्वायर थीटा, और कोस से कोस, कोस स्क्वायर थीटा। बिल्कुल ये वैल्यू आपके पास में बननी चाहिए, है ना। यहाँ पे जो सॉल्यूशन करेंगे तो देखते हैं, नीचे अपन को साइन थीटा कोस थीटा बनाना है कैसे भी करके।
साइन और कोस में कन्वर्ट कर लेते हैं। टेन होता है साइन थीटा बटे कोस थीटा, फिर अपना मैन बट्टा, ये अपना मैन बट्टा वन माइनस कोट होता है कोस थीटा बटे साइन थीटा, फिर प्लस कोट होता है कोस थीटा बटे साइन थीटा, फिर अपना मैन बट्टा ये वाला, और वन माइनस टेन की जगह पे साइन थीटा बटे कोस थीटा। यहाँ तक सब ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। अब आगे बढ़ते हैं। देखिए साइन थीटा बटे कोस थीटा तो ऊपर है ही, ओके। अब नीचे देखिए एलसीएम लेंगे अपन, एलसीएम क्या आएगा, साइन थीटा, वो वन से मल्टीप्लाई होगा तो sine theta minus cos theta बनेगा, उसके नीचे साइन थीटा एलसीएम में, फिर प्लस इसी तरह से ऊपर देखिए कोस थीटा बटे साइन थीटा है ही, फिर नीचे कोस थीटा वन से multiply cos theta minus sine theta, फिर बटा एलसीएम में कोस थीटा, ठीक है। अब अपन को क्या करना है, बाहर वाले आपस में मल्टीप्लाई कर देने हैं और अंदर वाले आपस में मल्टीप्लाई, ठीक है, बाहर वाले आपस में, अंदर वाले आपस में करेंगे मल्टीप्लाई। तो साइन थीटा से इस साइन थीटा से ये साइन थीटा मल्टीप्लाई, यही तो रूल होता है ना, बाहर वाले आपस में अंदर वाले आपस में। अब अंदर वाले देखिए कोस थीटा, इससे multiply sine theta minus cos theta. यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, नीचे क्या रहा देखिए cos theta minus sine theta, इसमें मैं माइनस कॉमन ले लूँगा, अगर माइनस यूँ कॉमन ले लूँगा तो क्या होगा, ये कोस माइनस का हो जाएगा और साइन हो जाएगा प्लस का, ये माइनस इस प्लस से मल्टीप्लाई होगा ना तो माइनस बनाएगा, तो ये माइनस बन गया, और कोस आएगा ऊपर और इस, इस कोस से मल्टीप्लाई, बाहर वाले आपस में मल्टीप्लाई हो रहे हैं ना, तो कोस थीटा गुणा कोस थीटा, नीचे साइन थीटा, साइन थीटा किससे मल्टीप्लाई होगा, sine theta minus cos theta से, sine theta minus cos theta. ये पहले cos theta minus sine theta था, लेकिन अपन ने माइनस कॉमन ले लिया तो ये sine theta minus cos theta हो गया, और जो कॉमन लिया वो माइनस यहाँ पे है, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ऐसा क्यों किया, क्योंकि यहाँ भी देखिए sine theta minus cos theta था तो ये कॉमन आ जाएगा, इसलिए ऐसा मैंने किया। अच्छा जी, चलिए मैं ये कॉमन ले लेता हूँ, one upon sine theta minus cos theta common आ रहा है तो अंदर क्या बचेगा, ऊपर तो साइन स्क्वायर थीटा हो गया ये, हाँ जी, नीचे बचा कोस थीटा, बिल्कुल, फिर माइनस ऊपर हो गया कोस स्क्वायर थीटा, ठीक है, नीचे साइन थीटा। अब नीचे अपन को फिर से क्या करना पड़ेगा, एलसीएम लेना पड़ेगा, ठीक है। तो वन अपॉन ये वैल्यू तो है ही sine theta minus cos theta, एलसीएम लेंगे तो एलसीएम आएगा साइन थीटा कोस थीटा। ये साइन थीटा साइन से मल्टी, साइन स्क्वायर से मल्टीप्लाई साइन का क्यूब बनाएगा ना, माइनस कोस, कोस स्क्वायर से मल्टीप्लाई कोस का क्यूब बनाएगा। अब ध्यान से देखिए, नीचे अपन को साइन थीटा कोस थीटा चाहिए था, वो तो आ गया। अब इसको तो काटना नहीं अपन को कहीं भी, अगर कटे तो भी नहीं काटना, ठीक है, क्योंकि ये तो अपन को चाहिए। ऊपर देखिए फॉर्मूला बन रहा है sine cube theta minus cos cube theta, A cube minus B cube का फॉर्मूला। फॉर्मूला क्या होता है, A minus B, A square plus B square plus A B. Minus वाली कंडीशन में अंदर प्लस ए बी आता है, प्लस वाली कंडीशन में अंदर माइनस ए बी आता है, पता है ना। हाँ जी, ये फॉर्मूला लगा देंगे अपन, लगा दीजिए फॉर्मूला। तो one upon sine theta minus cos theta, ये तो है ही नीचे, और अंदर फॉर्मूला लगा देते हैं अपन। तो sine theta minus cos theta, A minus B हो गया ये, फिर अंदर sine square theta plus cos square theta, ये A square plus B square हो गया, प्लस ए बी भी चाहिए अपन को, तो plus sine theta cos theta, ये प्लस हो गया ए बी, ठीक है। नीचे कौन है, साइन थीटा कोस थीटा। अब कोष्टक का मतलब क्या है, कोष्टक का मतलब तो गुणा ही है, ठीक है ना। और ये कोष्टक को अपन हटाएं यहाँ से, इसको हटाएं तो क्या मीनिंग निकलेगा इसका, कि यहाँ पर क्या ये गुणा है। तो ये देखिए ये ऊपर है और ये वैल्यू नीचे है, कट गई, और जो बचा उसमें अपन दे देंगे भाग। क्या बचा, sine square theta plus cos square theta plus sine theta cos theta बटे साइन थीटा कोस थीटा। तो साइन थीटा कोस थीटा का भाग दे देंगे इन तीनों वैल्यूज़ के अंदर अलग अलग, यानी कि sine square theta sine square theta बटे साइन थीटा कोस थीटा, ये साइन स्क्वायर थीटा है, प्लस इसी तरह से कोस स्क्वायर थीटा बटे sine theta cos theta plus sine theta cos theta बटे साइन थीटा कोस थीटा। तीनों जो ऊपर वैल्यूज थी उन तीनों में साइन थीटा कोस थीटा का भाग अपन ने लगा के अलग अलग आंशिक भिन्नें बना ली, ठीक है। अब कुछ कट रहा है तो काट दीजिए, साइन से साइन कट गया, कोस से कोस कट गया, और ये साइन थीटा कोस थीटा पूरा कट गया। तो यहाँ बचा साइन थीटा बटे कोस थीटा। पहले यहाँ देखिए क्या बचेगा, वन, तो वन लिख दिया मैंने। फिर यहाँ साइन थीटा बटे कोस थीटा टेन थीटा हो गया, फिर यहाँ देखिए कोस थीटा बटे साइन थीटा कोट थीटा हो गया, और आपको पता है कि यही है अपनी क्या, राइट हैंड साइड। चेक करवा देता हूँ मैं, देखिए one plus tan theta plus cot theta, one plus tan theta plus cot theta, तो इतनी सिद्धम हैंस प्रूव्ड। आया समझ में? समझ में आ रहा है ना? तो डिस्क्रिप्शन में कुछ लिंक्स हैं मेरे और चैनल की, तो उनको भी सब्सक्राइब कर लीजिए। पीके मोटिवेशन एक और एक है Maths with PK 2, सब्सक्राइब कर लेना उनको भी। अब देखो आज का अपना लास्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 18, उसका सॉल्यूशन देखते हैं। लेफ्ट हैंड साइड में ले रहा हूँ sine theta one plus tan theta plus cos theta one plus cot theta. Okay, लेकर आनी है value cos theta plus sec theta, cos cosec theta plus sec theta. Cosec तो साइन का उल्टा होता है और सेक कोस का उल्टा होता है, होता है कि नहीं होता? और एलसीएम लेंगे तो sine theta cos theta, cos theta इस वन से मल्टीप्लाई और साइन इस वन से मल्टीप्लाई, यानी कि ये वाली वैल्यू अपन को बनानी है इधर। कोशिश यही करनी है कि ये वैल्यू बन जाए, यानी कि नीचे साइन थीटा कोस थीटा बनाने की कोशिश करनी है। ठीक है, चलिए सारी वैल्यूज़ को अपन साइन और कोस में कन्वर्ट करते हैं। तो साइन थीटा सबसे बढ़िया मेथड होता है ये साइन और कोस में कन्वर्ट करने का। तो साइन थीटा और वन प्लस टेन को लिख दिया मैंने साइन थीटा बटे cos theta plus cos theta, one plus cot को लिख दिया कोस थीटा बटे साइन थीटा। आ रहा है समझ में? हाँ जी समझ में आ रहा है। तो अब एलसीएम ले लेते हैं, तो साइन थीटा और एलसीएम कोस आएगा वन से multiply, cos theta plus sine theta. ठीक है, नीचे एलसीएम में cos theta plus cos theta, sine one से multiply sine theta plus cos theta और नीचे साइन थीटा। ठीक है, अच्छा जी कॉमन आ रहा है sine theta plus cos theta, यहाँ भी देखिए sine theta plus cos theta. चलो मैं कॉमन ले लेता हूँ, साइन थीटा प्लस से कोस थीटा, तो क्या बनेगा साइन थीटा बटे cos theta plus cos theta बटे साइन थीटा। यही बन रहा है क्या? बिल्कुल यही बन रहा है। एलसीएम ले लेते हैं, बाहर तो जो कॉमन अपन ने लिया उसको कोष्टक में तो बंद करें। हाँ जी कोष्टक में बंद करना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो केवल ये कोस ही मल्टीप्लाई हो जाएगा, इससे पूरी वैल्यू नहीं हो पाएगी। ठीक है ना, अब अंदर ले लेते हैं एलसीएम, एलसीएम आएगा sine theta cos theta, cos से कोस कटा, साइन अब साइन से मल्टीप्लाई हो जाएगा साइन स्क्वायर थीटा, कोस से कोस मल्टीप्लाई हो गया कोस स्क्वायर थीटा। एलसीएम का रूल पता है ना, मान के चल रहा हूँ मैं, एलसीएम आपको आते हैं, ये वैल्यू हो जाएगी वन, फॉर्मूला होता है ना sine square theta plus cos square theta बराबर एक। तो क्या बचा फिर, sine theta plus cos theta बटे साइन थीटा कोस थीटा। देखिए ध्यान से, ये वही वैल्यू जो मैंने बताई थी ना कि ये बनाना है। देखिए sine theta plus cos theta बटे sine theta cos theta, sine theta plus cos theta बटे साइन थीटा कोस थीटा। तो अलग अलग भाग दे देते हैं, जैसा अपन ने अलग अलग से वैल्यू एक बनाई थी ना, वैसे ही अलग अलग बना लेते हैं अब। तो ऊपर है साइन थीटा, ठीक है, नीचे साइन थीटा कोस थीटा, फिर बीच में है ये वाला प्लस, फिर आगे कोस थीटा, नीचे साइन थीटा कोस थीटा। ये साइन से साइन, ये कोस से कोस, एक बटा साइन क्या होता है, टेन होता है, माफ़ कीजिए, एक बटा साइन क्या होता है, कोसेक होता है, साइन का उल्टा कोसेक, ठीक है। एक बटा कोस क्या होता है, सेक होता है। और ये अपनी क्या है, राइट हैंड साइड, इतनी सिद्धम दिखाता हूँ मैं, राइट हैंड साइड दिखाता हूँ, ये रही, देखिए देखिए मिल रही है क्या, हाँ जी मिल रही है। तो आज के लिए तो बस इतना ही, बाकी जो क्वेश्चंस हैं उनका सॉल्यूशन हम देखेंगे अगले वीडियो में। तो एक ज़रूरी बात मैं आपको बताता हूँ, जाना मत, ज़रूरी बात सुन के जाइए। अपना फेसबुक पेज है Maths with PK के नाम से, इंस्टाग्राम आईडी है Maths with PK के नाम से। स्पेलिंग बता देता हूँ, कई बच्चों को स्पेलिंग में भी गड़बड़ रहती है, ये है जी स्पेलिंग। तो ग्रुप है फेसबुक के ऊपर, उसको लाइक करें, फॉलो करें। इंस्टाग्राम आईडी है इसी नाम से, लाइक करें, फॉलो करें। Thank you, जय हिंद, जय राजस्थान। पीछे वीडियोस देख लेना डिस्क्रिप्शन से।